Welcome, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका आपके यूट्यूब चैनल मिस्ट्री विद मी में। ए ए ओ की वैकेंसी आ रखी है, LIC AAO क्या, असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर, ठीक है, सहायक प्रशासनिक अधिकारी की वैकेंसी आ रखी है। मैंने इसका डिटेल वीडियो बना रखा है, एज एजुकेशन दुनियादारी सब कुछ उस वीडियो में बता रखा है। इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ exam pattern और syllabus के बारे में चर्चा करेंगे, तो बने रहिए मेरे साथ शुरुआत से अंत तक, ठीक है। तो देखिए, ये सहायक, ये लिखा है सहायक प्रशासनिक अधिकारी, अंग्रेजी मतलब होता है असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर, एओ की एलआईसी में वैकेंसी है। बड़े अच्छे पद हैं और एक नंबर की बिंदास नौकरी, एक बार लग गई जिंदगी सफल हो गई, ठीक है, गंगा नहा लिया आपने, ठीक है। तो देखो, सबसे पहले इसके तीन चरण हैं, मैं आपको बता दूं। प्रारंभिक परीक्षा सबको देनी, सबके लिए समान पेपर, चाहे आप IT के लिए अप्लाई करो, चाहे आप सीए वाले के लिए अप्लाई करो, चाहे आप राजभाषा के लिए अप्लाई करो, चाहे आप जनरल वाले के लिए अप्लाई करो, सबको प्रारंभिक परीक्षा देनी है और सबके लिए पेपर समान होगा। परंतु किंतु बंधु क्या है कि इसके जो नंबर आएंगे वो आपकी मेरिट में काउंट नहीं होंगे, तो आपको सिर्फ क्वालिफाई करना है। मैं आपको बताऊंगा कितने नंबर चाहिए आपको क्वालिफाई के लिए, ठीक है। जब आप प्रारंभिक परीक्षा में क्वालिफाई हो गए तब आपको देने को मिलेगी सेकंड परीक्षा, जिसे आप कहोगे मुख्य परीक्षा, ठीक है। तो टीयर टू कह सकते हो उसे, या मुख्य परीक्षा आप कह सकते हो। तो मुख्य परीक्षा सबके लिए अलग अलग होगी, जनरल वालों के लिए अलग होगी, राजभाषा वालों के लिए अलग होगी और सीए वगैरह के लिए सबके लिए अलग अलग परीक्षा, मैं वो भी आपको बताऊंगा। जब आपने जो है ना बच्चों इसका मुख्य परीक्षा पास कर ली, अब मुख्य परीक्षा के नंबर ही बच्चों आपके जुड़ेंगे फाइनल मेरिट लिस्ट में। लेकिन मुख्य परीक्षा में बच्चों एक विषय ऐसा है जिसके नंबर नहीं जुड़ेंगे, मैं वो भी आपको बताऊंगा। जब आपके मुख्य परीक्षा पास हो गई फिर आपका होगा इंटरव्यू, और इंटरव्यू पास होगा फिर आपका होगा मेडिकल चेकअप। जब आप मेडिकल में पास हो गए then final आपकी बनेगी मेरिट लिस्ट। अगर आप आ गए तो आपकी एक बेहतरीन नौकरी आपको पक्की, ठीक है। तो चलो शुरुआत करते हैं, प्रारंभिक परीक्षा की बात कर लेते हैं। सबसे पहले प्रारंभिक परीक्षा कैसी होगी? ऑब्जेक्टिव, मतलब एक प्रश्न उसके चार ऑप्शन, कोई एक ऑप्शन सही टिक करना आपको, गलत करोगे बच्चों नेगेटिव मार्किंग है इसमें एक बटा चौथी आई की नंबर, ठीक है, तो आपके काट लिए जाएंगे। अब इसमें आएगा क्या क्या देख लो। तार्किक क्षमता रीजनिंग कहते हो, पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर, और हिंदी, हिंदी और अंग्रेजी दोनों में आपके आएंगे। अब देखो बच्चों, इसमें मिनिमम अठारह नंबर लेके आने हैं आपको, ठीक है। अगर आप जनरल के हो तो आपको अठारह नंबर मिनिमम लेके आने हैं। सबका इंडिविजुअल अपना अपना एक कट ऑफ है, ठीक है। और आपकी टाइम रहेगी, टोटल आपको रहेगा, टोटल आपको टाइम रहेगा अलग अलग अवधि में इसमें बना लिए जाएंगे, मतलब बीस मिनट, इसलिए इन्होंने सेपरेट टाइम दे रखा है कि आपको तार्किक क्षमता के लिए अलग टाइम देगा, फिर आप घंटी बजा देंगे, फिर आपको फिर टाइम मिलेगा ये करने के लिए। संख्यात्मक अभियोक्ता मतलब गणित करने के लिए आपको बीस मिनट का इसके लिए टाइम रहेगा। पैंतीस क्वेश्चन पैंतीस नंबर आपके रहेंगे। अंग्रेजी भाषा जिसमें व्याकरण है तीस क्वेश्चन तीस नंबर रहेंगे। तो इस तरह बच्चों आपके सौ क्वेश्चन या सत्तर इन्होंने जो है ना मिसप्रिंटिंग मिस्टेक हुई यहाँ पर, इनके सौ क्वेश्चन, सौ क्वेश्चन सौ नंबर के रहेंगे, ठीक। एक घंटे का टोटल आपके पास टाइम मिलेगा। और मिनिमम गणित में आपको अठारह लेके आने हैं, अंग्रेजी भाषा मिनिमम आपको दस लेके आने हैं। सिर्फ आपको यहाँ पर क्वालिफाई होना है, आपको जो है ना कोई इसमें तीस मार्का नहीं बनना है। इसमें देखिए नीचे लिख रखा है, अंग्रेजी भाषा की परीक्षा की योग्यता केवल प्रकृति की होगी और जो है ना अंग्रेजी भाषा में अंकों को रैंकिंग के लिए नहीं जोड़ा, मतलब अंग्रेजी भाषा यहाँ से ख़त्म हो जाती है, ठीक है। और जो है ना अब जो है ना इसमें आपने प्रारंभिक आपने दे दी, ठीक है। अब प्रारंभिक के 20 गुना बच्चे, ठीक है, रिक्तियाँ कितनी है टोटल 590, करीब 600 मान लो, 600 इंटू बीस करो, ये तो कुछ ज़्यादा नीचे हो गए, जस्ट एक सेकेंड हम आपको वहीं पर पहुंचाते हैं, थोड़ा सा और। ये होता है कभी कभी जो है ना इधर थोड़ा ज़्यादा से देखने लगो तो पूरा लोचा हो जाता है, कोई बात नहीं। हम थे 600 टोटल हमारे क्वेश्चन हो गए, क्वेश्चन ही हमारी भर्ती 600 हो गई, इंटू बीस करो, ठीक है, छः दूनी बारह और बारह इंटू तीन, तो करीब करीब बारह हज़ार बच्चे लिए जाएंगे प्री में। तो ध्यान रखिए इतने नंबर आप लेके आ जाओ कि आप बारह हज़ार बच्चों में सेलेक्ट हो जाओ, जो टॉप बारह हज़ार बच्चे होंगे, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि आपको मेहनत ही नहीं करनी है, मेरिट लिस्ट में नहीं जुड़ेंगे तो हम मेहनत नहीं करेंगे, ऐसा मत करना। आप इतनी मेहनत कर लो क्योंकि बारह हज़ार भी एक, एक ज़्यादा बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है, आपको इसके लिए भी मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। अब बात करते हैं मुख्य परीक्षा की। मुख्य परीक्षा आपकी होगी बच्चों तीस नंबर का ऑब्जेक्टिव और पच्चीस नंबर को सब्जेक्टिव। सब्जेक्टिव क्या होता है, आपको लिखना पड़ता है, ऑब्जेक्टिव क्या होता है, आपको टिक लगाना पड़ता है, ठीक है। लेकिन बच्चों आपने सुना होगा कि अगर आपको लिखना पड़ रहा है तो आपको कॉपी पेन लिख मिला गया, आप वहाँ पे लिखोगे जाके, ठीक है। जैसे आपने कक्षा दस के एग्जाम दिए थे, आपने वहाँ बैठ के लिखा था। लेकिन बच्चों यहाँ बात अलग है, आपको लिखना पड़ेगा वो भी कंप्यूटर में, मतलब आपको जो उत्तर आपको देना है वो कंप्यूटर में ही टाइप करके आपको देना पड़ेगा, पच्चीस नंबर का होगा, ठीक है। अब देखो थोड़ा सा और देखेंगे हम आपको बड़ी इंपॉर्टेंट बात बताएंगे जो कि आपकी इंपॉर्टेंट बात आपके लिए एग्जाम में महत्वपूर्ण होगी। अब देखो ए ए ओ जनरल वालों के लिए मुख्य परीक्षा के लिए क्या प्रावधान है, यही सबसे इंपॉर्टेंट, यही आपकी मेरिट बनाने वाली है। अब देखो बच्चों, तार्किक क्षमता रीजनिंग में तीस क्वेश्चन, तीस अंक, नब्बे अंक के और प्रत्येक क्वेश्चन तीन अंक का, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और देखिए यहाँ पर सामान्य ज्ञान एवं करंट अफेयर्स आपके तीस क्वेश्चन रहेंगे, यहाँ पर दो अंक का रहेगा, साठ टोटल, ठीक है। और यहाँ पर डाटा विश्लेषण के तीस क्वेश्चन रहेंगे, प्रत्येक क्वेश्चन तीन अंक का होगा, नब्बे का हो गया आपका। बीमा एवं वित्तीय बाजार जानकारी तीस क्वेश्चन आपके साठ नंबर के, इस तरह आपके टोटल एक सौ बीस क्वेश्चन रहेंगे और टोटल तीन सौ नंबर का आपका रहेगा। और अंग्रेजी और हिंदी में दोनों आपका आएगा, ठीक है। मतलब कि ऐसा नहीं कि सिर्फ अंग्रेजी में पेपर आ जाए या हिंदी में आ जाए, ठीक है। तो ये बात हो गई। अब इसमें देखो बच्चों, मिनिमम आपको पैंतालीस लेके आने हैं तार्किक क्षमता में, और सामान्य ज्ञान में तीस लेके आने हैं, डाटा में पैंतालीस लेके आने, बीमा वित्तीय में तीस नंबर लेके आने, तभी आप जो है ना मेरिट लिस्ट में शामिल किए जाओगे, वरना इंडिविजुअल कट ऑफ है ये पर सब्जेक्ट के, आपको इतना लेके आना है। देखिए काफ़ी ज़्यादा इन्होंने जो है ना इंडिविजुअल कट ऑफ करके रखा है आपको। देखिए नब्बे टोटल और आपको मिनिमम पैंतालीस लेके आने, साठ टोटल मिनिमम तीस लेके आने हैं। तो आप यहाँ से समझ सकते हो कि आपको कितना टफ हो जाता है, आपको हर एक सब्जेक्ट पे कमांड करनी पड़ेगी तभी आप इसमें सेलेक्ट हो सकते हो, ठीक है। टाइम की अवधि टोटल आपके पास दो घंटा रहेगी। अब इसके बाद जो मैंने आपको बताया बच्चों कि आपका एक अलग से जो वर्णात्मक परीक्षा होगी, जो रिटन एग्जाम होगा, वो पच्चीस नंबर का होगा।
अंग्रेजी भाषा रहेगी और आपके तीस मिनट का इसमें टाइम रहेगा, ठीक है। तो ये बात हो गई बच्चों। अब हम थोड़ा सा और देख लें। अब जिन बच्चों ने सूचना प्रौद्योगिकी, चार्टर्ड अकाउंट और बीमांकिक के लिए आयोजन अपना फॉर्म भरा है एएओ में, तो उन बच्चों के लिए क्या रहेगा, तार्किक क्षमता, ठीक है, सामान्य ज्ञान, पेशेवर ज्ञान, बीमा वित्त की। आप यहाँ पे टोटल टाइम दो घंटे के लिए, टोटल तीन सौ नंबर और एक सौ बीस टोटल आपका प्रश्नों की संख्या हो गई। फिर आपको एक रिटन एग्जाम देना अंग्रेजी वाला तीस मिनट का, ठीक है। अब थोड़ा सा मैं आपको राजभाषा के लिए अगर आपने अप्लाई कर रखा है तो क्या होगा, ए ए ओ, ए ए ओ राजभाषा के लिए, तो इसमें आपका क्या पूछा जाएगा, देखो बच्चों, तार्किक क्षमता, सामान्य ज्ञान, पेशेवर ज्ञान, मतलब आपका सब्जेक्ट नॉलेज, मतलब कि आपका जो भाषा का नॉलेज है वो पूछा जाएगा। बीमा में वित्त की वित्तीय बाजार जानकारी, इस तरह आपके दो घंटे का पेपर, तीन सौ नंबर और टोटल एक सौ बीस प्रश्न आपके रहेंगे। मिनिमम आप देख सकते हैं और टोटल नब्बे अंक का है, निकालने आपको मिनिमम पैंतालीस लेके आए, टोटल साठ नंबर का लेके आपको मिनिमम तीस नंबर लेके आए, तब आप मेरिट लिस्ट में शामिल हो गए। तो ये कोई हलवा टाइप का एग्जाम नहीं है, आपको मेहनत करनी पड़ेगी और इस वेबसाइट पर जाकर आप और चीज़ें देख पाएंगे, ठीक है। तो ये बात हो गई। अब देखो अंग्रेजी भाषा की जो भी परीक्षा होगी वो सिर्फ आपको क्वालिफाई करनी होगी, ठीक है, और इसमें कोई जो है ना रैंकिंग के लिए नंबर नहीं जोड़े जाएंगे। अब ये बात होगी। अब हम आपको लेके चलते हैं साक्षात्कार पर, जो कि साक्षात्कार इसका एक महत्वपूर्ण पहलू है। तो अब देखो साक्षात्कार देख लेते हैं। केवल मुख्य परीक्षा के प्राप्त अंकों को साक्षात्कार के लिए चयनित करने हेतु विचार किया जाएगा। मुख्य परीक्षा में प्राप्त अंकों तथा धन लगाए साक्षात्कार में अंकों के आधार पर आपकी अंतिम मेरिट लिस्ट बनेगी। ध्यान रखिएगा बच्चों, आपकी मुख्य परीक्षा और आपके साक्षात्कार में, ठीक है। तो अब देखो जो आपका साक्षात्कार है वो साठ अंक का है, तो आप जितने ज़्यादा से ज़्यादा आप स्कोर कर चाहें उतना आप इसमें स्कोर कर लीजिए, क्योंकि ये आपकी मेरिट लिस्ट में शामिल हो रहे हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी प्री एग्जाम के बारे में और मेंस एग्जाम के बारे में और आपका जो इंटरव्यू उसके बारे में, ठीक है। तो अब हम अपने इस वीडियो में इतना ही रखना चाहेंगे और आप अधिक जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट sarkari syllabus dot com पर विजिट कर सकते हैं। मैं उसका लिंक नीचे दे दूंगा। वंदे मातरम।